नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सबका स्वागत है। मैं रश्मि शर्मा, कैमरामैन शुभम भगत के साथ। दर्शकों, जो शख्सियत आज हमारे साथ है इस समय और डिफरेंट इश्यूज पर इनसे बात भी करेंगे और जानना चाहेंगे और सबसे पहले इन्हें मुबारकबाद देते हैं अपने चैनल के माध्यम से कि इन्हें वक्फ वक्फ बोर्ड का मेंबर जो कि घोषित किया गया और कहीं ना कहीं ये कहेंगे Eminent Journalist और साथ ही साथ सीनियर एडवोकेट हैं जम्मू कश्मीर लद्दाख हाई कोर्ट के और काफ़ी अच्छा कार्य भी करते हैं। आए दिन आप देखें किस कदर युवाओं को ये प्रोत्साहन करते हैं। कोई भी सॉन्ग की शूटिंग हो या कोई गाना ऑर्गेनाइज करना हो या किसी तरह का भी कार्यक्रम हो, हमेशा Suhail Kazmi सर उनके साथ खड़े हैं, हमारे जम्मू कश्मीर के युवाओं के साथ हमेशा शाना बशाना खड़े हैं। आज इनसे बात करेंगे। सबसे पहले सुहेल जी, आपको हमारे चैनल के माध्यम से हम सबकी तरफ से बहुत बहुत बधाई है एज ए वक्फ बोर्ड के मेंबर जो आपको घोषणा घोषित की गई है।
पहले तो रश्मि जी, आपको, मेरे भाई आपको और पूरी शिव टाइम्स की पूरी फैमिली को बहुत बहुत मुबारक है। मैं अकेला मेंबर नहीं बना हूँ, मैं बार बार बोल रहा हूँ कि जम्मू कश्मीर का हर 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 इंसान मेंबर
पर इस समय बात तो हम आपसे कर रहे हैं ना, उनको भी मुबारकबाद है, जब हम उनसे मिलेंगे उनको भी देंगे, पर इस समय हम आपसे बात कर रहे हैं तो आपको ही मुबारकबाद बनती है।
देख रश्मि मैम, आप मेरी बहन हैं, तो हर अच्छे सोच के इंसान को, हर वेल विशर को, हर फैमिली मेंबर को, आप मेरी बहन है, आपको ये उन राइट थिंकिंग पीपल को मुबारकबाद है जो चाहते थे कि जम्मू कश्मीर में वक्फ बोर्ड बने और एक अच्छा वक्फ बोर्ड ट्रांसपेरेंट लोगों का जम्मू कश्मीर में आए।
जी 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 जी
और मैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का शुक्रिया करता हूँ कि फाइनली उन्होंने ये बोर्ड बनाया और मुझे उस काबिल समझा और मैं उनका भी धन्यवाद करता हूँ। और ऑनरेबल एलजी साहब का भी शुक्रिया करता हूँ कि कल जिस तरह उन्होंने हम सबको इज्जत अफजाई की और पूरी प्रोमिनेंट सिविल सोसाइटी के सामने वक्फ बोर्ड को कितना एम्पावर किया और साथ में क्या-क्या आगे होने जा रहा है उसके ऊपर भी उन्होंने पूरा विचार विमर्श करके बात रखी, तो मैं उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ।
सुहेल सर, जी जी सुहेल सर, क्या क्या कमियां रही होंगी वक्फ बोर्ड के अगर बात करें तो, या ये कहेंगे कि अब आप एज ए मेंबर बने हैं, क्या उद्देश्य रहता है, ये भी जानना चाहेंगे, क्योंकि अभी तक कई बार जनता को भी इस कंसेप्ट के बारे में नहीं पता कि आखिर वक्फ बोर्ड है क्या, क्या फंक्शन है इसका, क्या उद्देश्य है वक्फ बोर्ड का। आपके माध्यम से ये भी जानना चाहेंगे और जनता तक ये जानकारियां भी लाना चाहेंगे।
कुछ दिन पहले जब ये वक्फ बोर्ड बना तो मेरे एक बहुत प्यारे इंटेलेक्चुअल दोस्त ने मुझे कहा कि जब भी आप बात करें तो पुरानी बातों को कुरेदने की कोशिश मत करें, आप आगे के कंसीव्ड आइडियाज़ जो है उन पर बात करें।
जी
और मुझे बहुत अच्छी बात लगी वो, तो मैं पुरानी बातें नहीं करना चाहूँगा, क्या हुआ कब हुआ, लेकिन जो आज हो, आज का दौर कहता है, जो मुश्किलातें हैं वो आपके सामने हैं, कहाँ कहाँ इंक्रोचमेंट्स हुई, क्या हुआ, मैं उस पर चर्चा नहीं करूँगा।
जी जी
नए लोगों के साथ, नए बोर्ड के साथ, नई डिस्पेंसेशन ऑफ पावर के साथ हम आने वाले दिनों में आपको बताएंगे कि वक्फ बोर्ड होता क्या है और जम्मू कश्मीर को इस वक्फ बोर्ड से क्या उम्मीदें हैं।
बिल्कुल जी
और वक्फ बोर्ड, मैं अपने ज़ाती एक्सपीरियंस से कहूँगा, it will play a very significant role of a bridge between the people of Jammu and Kashmir and Government of India.
जी
और इंशाल्लाह जो गवर्नर साहब ने कल कहा कि यहाँ वक्फ बोर्ड भी माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड की तरह हॉस्पिटल्स, स्कूल्स और बाकी चीज़ें बनाएगा।
बिल्कुल जी बिल्कुल जी
और मुझे पूरा होप है और पूरा उम्मीद है कि गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया जब जब बैक करती है जिन भी स्कीम्स को, वो लोगों की राहत तक ज़रूर पहुंचती है और वक्फ उनको बचाने में आपके साथ सक्षम रहेगा।
जी। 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 एक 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 सोहेल जी, एक ज़िम्मेदारी आपके ऊपर आन पड़ी है। वो ज़िम्मेदारी हम उम्मीद करते हैं आप बखूबी निभाएँगे, क्यों?
बिल्कुल। बिल्कुल निभाऊँगा।
वैसे भी हमने देखा आए दिन आप यहाँ पे अगर कोई किसी सॉन्ग की इनाग्रेशन या कोई पोस्टर रिलीज़ है, आपने हमेशा आम जनता, आम युवाओं को बहुत सपोर्ट किया। चाहे हमारी मीडिया फ्रेटर्निटी की बात करें, चाहे हम आर्टिस्ट की बात करें, आए दिन आपके यहाँ पर इनाग्रेशन होती रहती हैं। बहुत सराहनीय कार्य आप कर रहे हैं, तो एक ज़िम्मेदारी और आपके ऊपर आ गई है।
बिल्कुल मैं मैं खुशकिस्मत हूँ कि भगवान अल्लाह वाहे गुरु जिस पे भी ज़िम्मेदारी डालता है, बड़ा सोच समझ के डालता है, उन कंधों में, इन कंधों में बहुत अभी जान बाकी है तो मैं वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बड़े प्यार से निभाऊँगा।
जी जी जी
अब वक्फ क्योंकि इस्लामिक सेंटिमेंट से जुड़ा हुआ है तो मैं बड़ी जिम्मेवारी से और बड़ी रिस्पॉन्सिबल वे से इसको निभाने की कोशिश करूँगा।
जी बिल्कुल। जी जी
मेरे जितने मेंबर्स हैं, मेरी चेयरपर्सन हैं, वो सब बड़े क्रेडिबल लोग हैं, बड़े ट्रांसपेरेंट लोग हैं और हम सब मिलजुल के आपस में अच्छी तरह इस वक्फ को एक अच्छी खूबसूरत बोर्ड की शक्ल में आप सबके सामने लाएँगे और जितने साल हम हैं, हर साल आपको इस वक्फ बोर्ड की परफॉर्मेंस दिखाएँगे और आपकी मदद और आपका साथ हमें हमेशा चाहिए, क्योंकि कोई भी इंस्टीट्यूशन रन नहीं होती सिंगल हैंडेडली।
जी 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 बिल्कुल।
इसमें हमेशा सिविल सोसाइटी का जितने बाकी हमारे मजहबी इदारे हैं, चाहे वो हिंदुओं के हैं, सरदारों, उन सब के साथ के साथ वक्फ बोर्ड भी काम करेगा और एक एक रोल मॉडल बनेगा जम्मू कश्मीर में आने वाले पाँच सालों में।
जी बिल्कुल। क्या बात है। चलिए सर, अब अपनी फटर्निटी के बारे में, जो कि Eminent Journalist भी हैं सर, जाना चाहेंगे। पिछले लगभग सात सालों से प्रेस क्लब के इलेक्शंस नहीं हुए और अब होने जा रहे हैं। आप जब थे मेंबर प्रेस क्लब के, तब की और आज के दौर में कितना फ़र्क लग रहा है और क्या अब आने वाले समय में क्या उस प्रेस क्लब के इलेक्शन में Suhail Kazmi जी का चेहरा नज़र आएगा? क्योंकि कहीं ना कहीं हमने सुना है कि क्योंकि आए दिन जिस तरह के काफ़ी सारे इश्यूज़ हैं हमारे जर्नलिस्ट के, क्योंकि अपनी फटर्निटी के लिए बात करें, चौथा स्तंभ तो कहा जाता है, पर कहीं ना कहीं आज वही स्तंभ कमज़ोर दिख रहा है। ये आप भी मानते हो, हम भी मानते हैं, चाहे हम कहें सियासी प्रेशर आता है या काम के प्रेशर या कहीं ना कहीं जो जर्नलिस्ट आज के दौर में दबे दबे से लगते हैं और जो फैसिलिटीज़ उनको मिलनी चाहिए वो आज तक नहीं, क्योंकि हाँ जर्नलिस्ट जो है जनता की आवाज़ प्रशासन और सरकार तक लाते हैं, कहीं ना कहीं जनता और सरकार के बीच में एक ब्रिज का काम करते हैं। पर सवाल बड़ा ये खड़ा होता है कि जर्नलिस्ट को अगर प्रॉब्लम हो, अगर मीडिया फटर्निटी में किसी को परेशानी आती है तो वो किसको जाकर सुनाए। ये एक बड़ा हमने जब जब से फील्ड में हम आए, जब इस फटर्निटी में आए, तब से काफ़ी चीज़ें हम नोट की हैं। तो क्या लगता है आपको जब आप थे मेंबर और किस तरह के कार्य होने चाहिए या हुए हैं या जो नहीं हुए या अब होने चाहिए ताकि जर्नलिस्ट भी अपने आप को सेफ महसूस करे, अगर वो चाहता है एक डिग्निटी के साथ निकले अगर फील्ड में तो वो काम करे।
रश्मि जी, मैं 2000 तकरीबन 20-22 साल जम्मू प्रेस क्लब में, जिसको मैं मंदिर समझता हूँ जर्नलिस्टों का, क्योंकि जो इंस्टीट्यूशन जिस इदारे के लिए बनाई जाती है वो किसी मंदिर से कम नहीं होती है। तो मैंने एक पंडित की हैसियत से अपने मंदिर को सजाने की कोशिश की जितने साल भी मैं वहाँ रहा और बड़ी साफ़ सुथरे तरीके से और बड़े हार्ड वर्क से उस इंस्टीट्यूशन को मेरे साथ ग्यारह लोग होते थे लेकिन दो चार लोग ही मेरे साथ काम करते थे। तो बाकी लोग तो अभी भी बातें करते हैं तब भी बातें करते थे और आने वाले सालों में भी बातें करेंगे। लेकिन कोशिश यही की कि जब मैं 2004 से लेकर 2015 तक वहाँ रहा तकरीबन आठ दस करोड़ रुपया मैंने वहाँ इन्वेस्ट किया करवाया डिफरेंट स्पेक्ट्रम ऑफ़ सोसाइटी से क्योंकि आपका पीआर इंस्टीट्यूशंस पैसा नहीं लाती हैं या इंस्टीट्यूशंस अच्छी इंस्टीट्यूशंस नहीं बनती जब तक आपका अपना पीआर कैसा हो रश्मि मैम तो वो मैटर करता है और अपने जो कुलीग्स आपके साथ चलते हैं वो मैटर करते हैं। तो वो एक हमने एक रोल मॉडल प्रेस क्लब पूरी इंडिया में सबसे खूबसूरत सबसे प्यारा और जर्नलिस्ट को ऑन बोर्ड लेके हमने बनाया। और बड़ी स्कीम्स जो आपको पता नहीं है मैं बता देता हूँ जर्नलिस्ट वेलफेयर स्कीम जर्नलिस्टों का इंश्योरेंस करवाना मिनिमम आपका साल का जो फ़ीस थी वो छः सौ बीस रुपये थी जिसमें से पाँच सौ रुपये आपका इंश्योरेंस का जाता था और एक सौ बीस रुपये साल के सिर्फ़ मेंबरशिप फ़ीस होती थी। और अब क्या है मुझे नहीं पता है। लेकिन मैं कोशिश करता रहा कि ये जितनी पीछे लैंड्स हैं नवीन चौधरी साहब तब जेडी के वीसी थे उनसे ली हमने उनसे बाउंड्री वाल कराई जंडियाल साहब से हमने रेनोवेट करवाया। तो इस तरह के बहुत से लोग हैं एडमिनिस्ट्रेशन में जिनकी मदद से हम यहाँ इस प्रेस क्लब को जो आज कंट्रोवर्शियल इलेक्शंस का इशू पे बना हुआ है वो बनाया। लेकिन जब मैंने वो इंस्टीट्यूशन 2015 में छोड़ दी जब मैं वहाँ नहीं रहा तो मैं कभी भी ऐसी जगह नहीं जाता हूँ जिनको मैं एक बार छोड़ देता हूँ जहाँ मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी खत्म हो जाती है। ये वो लोग जाते हैं जिनके पास या तो
सुहेल सर एक चीज़ ज़रूर आपसे जानना चाहेंगे क्योंकि आप जैसे लोगों की ज़रूरत है इस इस इंस्टीट्यूशन को आगे बढ़ाने के लिए जर्नलिस्ट को एम्पावर करने के लिए। क्योंकि जिस तरह से आपने बात की हम आपसे ये ज़रूर जानना चाहें क्योंकि हमें किसी की भी इमेज को ख़राब करने या किसी के ऊपर कटाक्ष करने का अधिकार नहीं पर हाँ अपनी बात रखना या आप जैसे Eminent Journalist है ये चीज़ें भी हमारे जर्नलिस्ट फटर्निटी के सामने लाना आम जनता तक लाना बहुत ही अनिवार्य है कि क्या जो प्रेस क्लब के माध्यम से इलेक्शन के माध्यम से जो मेंबरान चुनकर आते हैं उनका क्या दायित्व रहता है हमारे मीडिया फटर्निटी की ओर?
पहले तो रश्मि जी जो इलेक्शन का प्रोसेस है प्रेस क्लब का बिल्कुल गलत है वो कोई कॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है। होता ये है कि जब आप इलेक्शंस करवाते हैं उससे पहले एक महीना पहले एनुअल जनरल मीटिंग करवाते हैं और जो भी इलेक्शन करवानी है किस ढंग से होंगी कौन रिटर्निंग अफसर बनेगा ये एजीएम में मेंबर्स का काम होता है डिसाइड करना ना ना कि मैनेजिंग कमेटी का। जब आपने इलेक्शन अनाउंस कर दी तो मैनेजिंग कमेटी जो होती है सिर्फ़ केयर टेकिंग मैनेजिंग कमेटी होती है वो काम नहीं करती। ना तो एजीएम होती है वहाँ कभी। दूसरा ये है कि ना तो उनका कोई ऐसा माध्यम है कि जो ट्रांसपेरेंट हो कि 2000 1993 में ये प्रेस क्लब बना है नंबर वन पे कौन था और नंबर 1250 पे कौन है वहाँ चेंज फ्लक्चुएशन होती रहती है जिसको चाहे निकाल दो जिसको चाहे रखो तो कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है। तीसरा ये है कि क्या क्या अचीवमेंट्स हुई हैं ऑडिट रिपोर्ट्स कैसी हैं उस पर भी चर्चाएँ होती हैं वो तो वहाँ होंगी नहीं। दो साल बाद इलेक्शन होनी है बड़ी हद है कोरोना था तीन साल बाद हो जाएगी चार साल बाद हो जाएगी। किन रीज़न से इलेक्शन नहीं हुई है? मुझे भी मेरी भी टीम कभी कभी चाहती थी इलेक्शंस ना हो तो मुझे स्टे लाना पड़ता था इलेक्शन करवाने के लिए as secretary general of the press club क्योंकि मैं बिलीव करता हूँ ट्रांसपेरेंसी पे।
जी।
मैं लोगों में रहता हूँ आपने जैसे कहा तो मेरे पे कोई उंगली ना उठाए।
जी।
मैं अपने आप को बड़ा साफ़ सुथरे तरीके से चलाने की कोशिश करता हूँ क्योंकि मैं
जी। तो अगर अगर जर्नलिस्ट को कोई प्रॉब्लम आती, जितने भी हम मीडिया कर्मी हैं उनको कोई परेशानी आती, फिर प्रेस क्लब की कमेटी का गठन होने का क्या फ़ायदा? अगर वो लोग कभी इंटरवीन ना करें या उनकी परेशानियों को ना समझे, एक बड़ा मुद्दा है ये, हम अपने लिए नहीं बल्कि पूरी फटर्निटी की बात करें, क्योंकि एक Eminent Journalist रह चुके हैं, आप इस फ़ील्ड से वाबस्ता हैं, तभी हम आपसे ये जानकारी लेना चाहते हैं।
पूरी पूरी बिल्कुल ठीक बिल्कुल बिल्कुल रश्मि मैम जो हमारे फाउंडर्स थे चाहे उसमें वेद भसीन साहब थे चाहे श्याम कौल जी थे एम के बांगरू साहब थे मेरे वालिद थे कुछ और लोग ओ एन कोल साहब थे जितने भी सीनियर लोग थे वो हमेशा कोशिश करते।
जी।
मैं आपको बताता हूँ दो तीन चीज़ें होती हैं हर इंसान में। एक तो उसकी बैकग्राउंड दूसरा उसकी स्कूलिंग तीसरा उसका काम करने का तरीका चौथा उसका पीआर और पांचवा वो कितना बिलीव करता है डिस्कशंस में।
जी।
जैसे आप मुझे कुछ समझाती है तो मुझे सुनना है और उसको मानना है। ये नहीं कि मैं ही सबसे ज़्यादा बुद्धिजीवी हूँ।
बिल्कुल। जी।
तो कोई भी इंस्टीट्यूशन तभी चलती है जब उस पर मैक्सिमम लोग कंट्रीब्यूट करते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो जब मैंने देखा कि वहाँ कंट्रीब्यूट करने वाले एक दो ही हैं और तबाही करने वाले दस हैं तो मैंने प्रेस क्लब दोबारा कभी नहीं गया हूँ।
हम्म, हम्म। आपको लगता है कि पहले के टाइम में जब आप थे, आज के टाइम में काफ़ी कंट्रोवर्शियल हो गया ये, और काफ़ी काफ़ी एक एम्पावर जिसे करते वो चीज़ नहीं हुई, डेवलपमेंट वो नहीं हुई है, जहाँ थी वही रुकी पड़ी है।
कंट्रोवर्शियल नहीं हो। मैंने मैंने आपसे कहा कि आप 2015 तक देख लीजिए प्रेस क्लब में क्या क्या बना प्रेस क्लब कैसा था प्रेस क्लब कैसे सेमिनार्स कैसी डिबेट्स कैसे इंटरेक्टिव प्रोग्राम्स करवाता था और उसके बाद आप देख लीजिए। मैं तो आपको इतना बताऊँगा कि मैं अपने पंद्रह साल के कार्यकाल में कोई ऐसा थर्टी फ़र्स्ट दिसंबर नहीं है जो मैं वहाँ नहीं अपनी पूरी मेंबर्स की फैमिलीज़ के साथ इवन दो कि उनके दादा दादी के साथ थर्टी फ़र्स्ट दिसंबर वहाँ मनाया जाता था और उसके बाद आज तक कभी थर्टी फ़र्स्ट दिसंबर नहीं वहाँ किया गया।
जी, बिल्कुल। बिल्कुल। पर पर सवाल ये भी ना सुहेल जी, अगर मीडिया, फिर से वही सवाल करूँगी कि मीडिया फटर्निटी को अगर परेशानी आती है, कोई महिला पत्रकार है या हमारे पुरुष भाई पत्रकार हैं, तो वो किसके पास अपनी आवाज़ लेकर जाएँगे, किसके पास अपनी शिकायत दर्ज?
रश्मि मैम रश्मि मैम मेरी बड़ी फीमेल कुलीग्स अभी भी परेशान हुई दो इस इस, इस पाँच छः सालों में वो मेरे पास आई और एक भाई के नाते एक कुलीग होने के नाते मैं कभी नहीं सोचता हूँ कौन सी छोटी है या बड़ी है। मैं ये भी नहीं सोचता हूँ कि पोर्टल है या वो प्रिंट मीडिया है या electronic media colleague means colleague हम सब एक बिरादरी है और बिरादरी को एक साथ काम करना चाहिए। मैंने बहुत कोशिश की हंड्रेड परसेंट नहीं तो नाइन्टी परसेंट उनको रिजॉल्व करने की कोशिश की चाहे एडमिनिस्ट्रेशन
अगर आप नहीं भी इलेक्शन में पार्टिसिपेशन करते फिर भी आप मदद करेंगे मीडिया फटर्निटी की?
बिल्कुल करूँगा। मैं अपनी बिरादरी का हूँ मेरा नाम जो है वो जर्नलिस्ट के साथ जुड़ा गया है।
जी बिल्कुल।
तो जर्नलिस्ट जो है मेरा प्रोफेशन है तो मेरे भाई बहनें जितने भी कुलीग्स हैं सीनियर्स मैं सबकी इज़्ज़त करता हूँ और सबके साथ चलने की कोशिश करता हूँ।
जी। जी।
ये मुझे ओदा शोदा प्रेस क्लब श्रेस क्लब नहीं चाहिए क्योंकि जब एक बार दिल दुखता है तो उस दिल को ज़बरदस्ती जोड़ना ही चाहिए क्योंकि मुझे कभी भी ये हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम ब्राह्मण
पर पर कितने कितने लोगों की, कितने हमारी फटर्निटी की कितने ऐसे पत्रकार होंगे जिनकी उम्मीदें आपसे जुड़ेंगी, शायद इस इलेक्शन में फिर से चेहरा देखने को मिलेगा Suhail Kazmi जी का।
बिल्कुल मैं मैं उनसे मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अच्छी टीम चुनिए अच्छे लोग चुनिए और ये कहने की ज़रूरत नहीं है, ये किसी से मत पूछिए कौन अच्छा है कौन बुरा है, हर इंसान को पता है कौन अच्छा है कौन बुरा है।
जी जी।
अच्छे चेहरे लाइए, मैं उनकी पूरी सपोर्ट करूँगा, जो तन मन धन से मदद होगी मैं करूँगा। लेकिन टीम ऐसी होनी चाहिए जिनसे आप 24 घंटे मिल सके, जिनसे आपका दिल करता है बात करने का, जो सोसाइटी में कोई नाम रखते हैं, जिनका काम अपने प्रोफेशन में भी कोई नाम है, ऐसे इनक्रेडिबल लोगों को वोट मत कीजिए, चाहे वो असेंबली इलेक्शन हो, चाहे पंचायत इलेक्शन हो, चाहे प्रेस क्लब इलेक्शन हो। प्रेस की अपनी एक मर्यादा है, प्रेस की एक अपनी इज्जत है, और प्रेस क्लब इंस्टीट्यूशन की भी एक बहुत बड़ी जिम्मेवारी है समाज में। तो क्रेडिबल लोगों को चुनिए, जो भी टीम आती है अच्छी टीम होगी तो मैं पूरी सपोर्ट करूंगा। अगर मेरे दिल को नहीं लगेगी तो मैं बिल्कुल उसमें मैं पार्टिसिपेट नहीं करूंगा।
जी जी।
ना मैंने प्रेस क्लब कभी उसके बाद गया हूँ, ना मैं अब जाऊंगा।
सुहेल सर, एक जी जी, एक और अहम सवाल आपसे ज़रूर करेंगे। आपको अभी एक दायित्व मिला वक्फ बोर्ड का मेंबर, जो कि आपके साथ और भी लोगों को जो कि उनको घोषणा की गई है। एक सवाल ज़रूर आपसे करना चाहेंगे, जिस तरह के हालात है, अगर कोई आपको आने वाले समय में कोई ऐसा और ऊंचा ओहदा मिलता है कि कहीं ना कहीं उस ओहदे के माध्यम से आप आम जनता की परेशानियों को हमारी यहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन तक, एलजी एडमिनिस्ट्रेशन तक या यूं के सरकार तक पहुंचा सकते हैं, तो किस हद तक मदद करेंगे? क्योंकि कहीं ना कहीं आप सोशल एक्टिविस्ट भी हैं, हमने काफ़ी आपको सक्रिय देखा है कि अगर बात करें हमारे युवाओं की डेली वेजर्स की बात करें तो कहीं ना कहीं ये कहा गया था, क्योंकि ये सवाल तो जुड़ता ही है सर, कि मैनिफेस्टो में रखा था 2014 में कि अगर हमारी केंद्र में सरकार आती सबसे पहले डेली वेजर्स का मसला हल किया जाएगा। आज वो डेली वेजर लगातार सड़कों पर है। बात करें डेंटल सर्जन की, वो डिग्रियां कर कर बैठे, उन लोगों ने जलाई हैं, उन्होंने बूट पॉलिश किए, वो पोस्टें एडवर्टाइज नहीं हुई हैं। और साथ ही साथ कहें एनएचएम की बात करें, नरेगा की बात करें, हमारे आशा वर्कर्स की बात करें, हमारी जो आंगनवाड़ी वर्कर्स की बात करें जो महज कम पैसों में काम करती हैं, बात करें होम गार्ड्स की, माननीय प्रधानमंत्री जी ने 2014 में कहा था कि आपका ज़रूर होगा अगर हमारी केंद्र में सरकार आती है आपके मसले को हल किया जाएगा। और साथ ही साथ एसपीओ की बात करें तो क्या लगता है क्या धारा 370 के बाद जो वायदे किए गए थे सरकार की तरफ से कि आने वाले दिनों में खुशहाली ही खुशहाली होगी, हम ये भी दोहराए नहीं कि प्रोजेक्ट वर्क हो रहे, बड़े बड़े प्रोजेक्ट हो रहे, पर शायद जिसका आउटपुट 2 या 3 साल के बाद दिखेगा, पर अगर ज़मीनी स्तर पर देखें आम जनता जो चाहती है वो उन्हें मुहैया नहीं हो। आप इसके बारे में क्या कहें?
बिल्कुल आप ठीक कहती हैं। 2-3 साल आर्टिकल 370 जाने के बाद कोविड की सिचुएशन आ गई जम्मू कश्मीर में, पूरे भारत में, और कुछ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक्सपेरिमेंट के तौर पे जो एडवाइज़र यहाँ लाए वो ना अहल रहे, वो ठीक तरह एडवाइज़ नहीं कर पाए। हालांकि मैं समझता हूँ कि जम्मू कश्मीर के लोग अगर एडवाइज़र बनते हैं और अगर अपने जम्मू कश्मीर के लोगों की बात ही नहीं करते हैं तो मैं समझता हूँ, मैं बिल्कुल मानता हूँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, तभी तो तभी तो वो उनको तभी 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 तो जो एडवाइजर्स थे उनको रातों रात सैक किया गया, एक को एक बार, दूसरे को दूसरी बार, और वो तो सब सब अगर मुझे मौका मिलेगा तो आप चौबीस आप जो रश्मि मैम, आप चौबीस बिल्कुल ऐसे करूंगा, क्योंकि काम करने की जो आदत होती है किसी भी इंसान को, या किसी भी इंसान को जो अच्छी आदतें होती हैं, जो बुरी आदतें होती हैं, वो उसके मरने के बाद ही जाती हैं।
आप मानते हैं ना इस चीज़ को कि गवर्नर साहब के जो जो कान कान और आंख थे वो कहीं ना कहीं उन्होंने गलत मिस, बिल्कुल जो सही बातें वो नहीं पहुंचा पाए। अगर वही मौका आपको मिल, मिलता है तो जिस तरह से आप यहाँ पर बैठकर काम कर रहे हैं वहां पर भी ऐसे करेंगे? जी जी। बिल्कुल। जा बिल्कुल जी जी।
लेकिन बड़े कम लोग होते हैं जो अपनी आदतों को इनकॉर्पोरेट करके रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ठीक करते हैं। और मैं आपको बताता हूँ कि अगर मुझे वो रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलेगी तो मैं आप जैसी भाई बहनों के लिए, जो मेरा पहले भी प्रोग्राम था, मैं प्रेस इनक्लेव जम्मू में बनाऊंगा और कश्मीर में तो पहले ही बना हुआ है।
जी। क्या बात है सर। जी।
और प्रेस इनक्लेव का ये मतलब है कि हमारा जो फील्ड है, जो हमारा प्रोफेशन है, ये लोग भी ऊपर आएँ और अपने अपने घरौंदों में रहें, अपनी अपनी प्रेस इनक्लेव में ही अपनी दुनिया सजाएं और बनाएं, चाहे वो 5 मरले हो चाहे 10 मरले हो।
बिल्कुल। बिल्कुल सर।
इंशाल्लाह जब भी आएंगे तो ये पक्का बनेगा और आपको ये ऐसे क्लब्स में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी जहाँ शराब पी के सिर्फ लड़ाइयाँ ही होंगी। आपको ऐसी इंस्टीट्यूशन हम बना के देंगे जम्मू में और कश्मीर में, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी चाहती है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मानती है कि प्रेस इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो है ये फोर्थ पिलर है जमहूरियत का, और जो क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं आप जैसी बहनें हैं वो आगे आएँ और उनको भी डिफरेंट वेज के हिसाब से, चाहे वो स्टेट अवार्ड्स हों चाहे बाकी चीज़ें हों, उनको भी नवाजा जाएगा। ये मेरा आपसे वादा है। और बिना प्रेस के आज तक जम्मू कश्मीर की सही रिफ्लेक्शन किसी ने नहीं की है पिछले 30 साल के इंसर्जेंसी के दौर में। तो मैं आपसे अश्योर करता हूँ कि अगर अल्लाह मुझे कोई ऐसी पोजीशन देगा, आप सबका हाथ पकड़ के मैं गवर्नर साहब से वो चीज़ें करवाऊंगा जो जम्मू कश्मीर के लोगों के हित में होगी, प्रेस इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के लोगों के हित में होगी, जो ट्रांसपेरेंसी से जम्मू कश्मीर को दिखाते होंगे। और भारत
सर, मानते हैं ना इस चीज़ को कि ट्रांसपेरेंसी से काम नहीं हुए हैं, क्योंकि लेफ्टिनेंट गवर्नर तक उनके एडवाइजर जो एक अहम रोल अदा करते हैं, क्योंकि आए दिन बॉर्डर बटालियन की बात करें, उनसे वायदे तो निचले तबके के नेता लोग कर देते हैं पर उन तक बात नहीं पहुंचाई जाती। जो CISF, BSF के एस्पिरेंट से लगातार उन्होंने डंडे खाए, कहीं ना कहीं लगता ना कमियां हैं, कमियां हैं।
बिल्कुल कमियां थी, तभी तो बड़ी चीज़ों पे काम करने की ज़रूरत है। अब वो एक्सपेरिमेंट देखिए मैं तो कर नहीं सकता, वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का प्रोरोगेटिव होता है। अब उनको वो क्या सोचते हैं आगे आने वाले दिन बताएंगे, लेकिन अच्छे चेहरों को लाएंगे तो लोगों की प्रॉब्लम्स थोड़ी सी ईज आउट होंगी और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है।
सर, एक लास्ट में जाते जाते आखिरी सवाल, कोई भी मुद्दा चाहे डिमोलिशन की बात करें या एंटी इंक्रोचमेंट की बात करें या किसी फिल्म की बात करें, हमेशा चर्चा का विषय हुआ और चर्चा का विषय बढ़ते बढ़ते वो कहीं ना कहीं कम्युनल इशू का रंग देने की कोशिश कर देते। आप इसके बारे में क्या कहते हैं? एक Sr.Adv भी और साथ Eminent Journalist भी हैं, इस तरह की चीज़ों को किस तरह से जनता के सामने लाना चाहिए? क्योंकि अगर सुंजवां की अभी बात करें, हाल ही में 2 दिन पहले भी प्रोटेस्ट हुआ, आज भी प्रोटेस्ट हुआ, और साफ तौर पर जब हमने एडमिनिस्ट्रेशन के लोगों से बात की उन्होंने कहा ये स्टेट लैंड थी। और सवाल उन लोगों ने ये किया कि अगर स्टेट लैंड थी तो 40 साल पहले कहाँ थे ये लोग? 40 साल पहले सरकार सोई थी, 40 साल पहले क्या ये एडमिनिस्ट्रेशन सोई थी? ये बड़ा आप किस तरह से इन सारी चीज़ों को लेते हैं? और साथ साथ द कश्मीर फाइल को लेकर एक घमासान चल रहा है सोशल मीडिया के माध्यम से, लोग इसी पर्सनली ले रहे हैं, आप किस तरह से इन सारी चीज़ों को देखते हैं ताकि आपका एक मैसेज, ताकि हमारे जो गुलदस्ता, जो भाईचारा जम्मू कश्मीर का या देश का, हिंदू मुस्लिम सिख इतिहास जिंदाबाद जिंदाबाद जो नारा लगता वो कायम रहे और एक मैसेज भी जाए। सर।
रश्मि जी, कश्मीरी पंडित कम्युनिटी जम्मू कश्मीर की रीढ़ की हड्डी है और वो रीढ़ की हड्डी रहेंगी, चाहे कोई सियासत इधर करे या उधर करे। कश्मीर फाइल एक मूवी बनी है और उसको मूवी के एंगल से देखिए। जब तक मूवी में नून मिर्च नहीं डालेंगे तो वो उसकी टीआरपी नहीं बढ़ेगी। तो मूवी को ग्राउंड रियलिटीज़ के साथ बिल्कुल को रिलेट ना करें, मूवी को मूवी की तरह देखें। दूसरी बात जहाँ तक मैं कहूँगा कि ये कहना कि पिछली सरकार ने कुछ नहीं किया है और अगर कोई फ्लोरिशिंग इंडस्ट्री जम्मू कश्मीर में भारत में उभरी है वो सिर्फ लैंड ग्रैबिंग की उतरी बनी है। जो लोग कल तक मजदूर थे, जो लोग कल तक बर्फ़ बेचते थे, आज हज़ार दो हज़ार करोड़ के मालिक बन गए और स्टेट लैंड और फॉरेस्ट लैंड का तबाही कर दी। मैं नहीं कहूँगा कि पुरानी गवर्नमेंट सरकारें क्या करती रही, लेकिन मैं ये कहूँगा कि सियासत सिर्फ सियासत के तरीकों पे नहीं होनी चाहिए। लोगों का मनोबल, लोगों की आपसी रवादारी, प्यार मोहब्बत किस तरह कायम दायम रहे और जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया चाहती है पूरे भारत में सड़कों का जाल, ट्रेनों का जाल, एम्प्लॉयमेंट का जाल, वो किस तरह से आम आवाम तक पहुँचे। एक करोड़ तीस लाख की आबादी जो है वो किस तरह खुली फिजा में आराम से अपना काम कर सके, अपना व्यापार कर सके, उसकी तरफ काम हो रहा है। और मैं समझता हूँ कि ये जो पॉलिटिकल पार्टीज़ के स्लोगन्स हैं वो आप नज़रअंदाज कीजिए। आज पूरा दुनिया आपके हाथ में है, आप ग्लोबल वर्ल्ड आपके मोबाइल पे है, आप उसके वसादत से देखिए कि आपके लिए क्या अच्छा हो रहा है और क्या अच्छा होने जा रहा है, उस पर चर्चा कीजिए। सियासतदान जो है वो सिर्फ रोल मॉडल्स नहीं रहते हैं पूरे मुल्क के। मुल्क का एक पॉलिसी होती है, स्टेटों की अपनी पॉलिसीज़ होती हैं, उन पॉलिसीज़ पे स्टेटें और मुल्क चलते हैं, हुकूमतें आती और जाती हैं। हम सबको एक दूसरे का हाथ पकड़ के मरकज़ की अच्छी कंसीव्ड प्लान्स को उस पर चलना चाहिए, उनको अडॉप्ट करना चाहिए और हमारा स्टेट अच्छी रहेगी तो पूरा मुल्क अच्छा रहेगा। और ऐसे fringe elements within political parties और आउटसाइड पॉलिटिकल पार्टी, हमें उनको नज़रअंदाज करना चाहिए। हम सब एक गुलदस्ता हैं और गुलदस्ते की तरह ही सजे रहे, उसी में हमारा बेहतरी है।
जी धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ Eminent Journalist और साथ ही Sr.Adv Suhail Kazmi जी, जो हमेशा एक आम जनता के साथ, युवाओं के साथ हमेशा शाना बशाना खड़े हैं। बेशक हम यहाँ पर कम ही आते हैं कवरेज करने के लिए, पर मीडिया, सोशल मीडिया के माध्यम से लगातार हम देखते हैं छोटे से छोटा अगर कलाकार हो उसको भी उभारने की लगातार प्रयास करते हैं। यही खासियत होती है एक अच्छे इंसान की, एक ऐसे सिटीजन की जो अपनी दायित्व को अच्छी भली भांति समझे। और हाल ही में इन्हें वक्फ बोर्ड का मेंबर भी घोषित किया और साथ ही साथ आने वाले समय में हो सकता है, ये हम ज़रूर कहेंगे कि हो सकता है इन्हें कोई बड़ा ओहदा मिले। तो चलिए हम भी इनको इस चीज़ की मुबारकबाद देते हैं कि अगर इनके मन में और इनके दिलो दिमाग में ये चीज़ें हैं कि कहीं ना कहीं सबसे बड़ी बात कि ये मीडिया फ्रेटर्निटी से वाबस्ता है कि मीडिया फ्रेटर्निटी को ज़रूर एम्पावर करेंगे। एक बहुत बड़ी बात है कि अगर इनको वो ओहदा मिलता है, सारे इशू जो भी हों, इन्होंने ये कहा कि हाथ पकड़कर गवर्नर साहब तक ले जाएंगे। क्योंकि लगातार आप देखते हैं जब भी हम प्रोटेस्ट कवर करते हैं, हमारे सामने वो बच्चे, वो युवा आते हैं, उनको निचले तबके से कहा कुछ जाता, पर सवाल यह है कि गवर्नर साहब तक उनको पहुंचने ही नहीं दिया जाता, यानी झूठे लॉलीपॉप दिखाकर उनको वहीं से रफा दफा कर दिया जाता। पर सवाल बड़ा यह है कि जिनको उम्मीद है, अगर आपको एक दायित्व दिया गया है, बार बार यही कहते हैं, तो उस दायित्व को अच्छे से निभाइए। और अगर इनको मौका मिलता है, इन्होंने ज़रूर वायदा किया है कि सबसे बड़ी बात कि प्रेस एनक्लेव बनाएंगे, एक नई तस्वीर होगी मीडिया फ्रेटर्निटी की। और साथ ही साथ कहा कि जितने भी युवाओं के मुद्दे हैं, आम जनता के मुद्दे हैं, उनको ज़रूर लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब तक बशाना बशाना लेकर उनको जाएंगे, उनको कहीं ना कहीं मसलों को हल करने की भी कोशिश करेंगे। और साथ ही साथ जम्मू कश्मीर के लोगों से अपील भी की है कि हमारी देश की बात करें, एक गुलदस्ते की तरह हर धर्म के लोग रहते हैं, और साथ ही साथ जम्मू कश्मीर की भी बात करें तो वहाँ पे भी हमारे भाईचारे की मिसालें दी जाती है। इन्होंने यही कहा कि लोग प्रोपोगंडस पर या अफवाहों पर ध्यान ना दें, असलियत को जानें। और कई ऐसे तत्व हैं जो हमारे इस भाईचारे को लगातार तोड़ने का प्रयास किया जाता है। मुद्दा कोई भी हो, उसे हमेशा राजनीतिक रोटियां सेकने की कोशिश की जाती है। पर अब देखना यह है कि जनता किस कदर समझदारी से काम लेती है और आने वाले समय में क्या अब Suhail Kazmi, जिन्होंने साफ तौर पर कहा है कि ये प्रेस क्लब के इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेंगे, वो चेहरा नहीं होंगे। अब देखना यह है कि क्या इनकी जो बातें हैं, जो आने वाले मेंबरान होंगे या जो इलेक्शन लड़ने वाले, क्या उन तक पहुंच पाएंगी? क्या जो इन्होंने वायदा किया है, क्या इनको अहदा मिलता है और वो वायदा क्या अपना पूरा कर पाएंगे? ये तो आने वाला समय बताएगा। फिलहाल ये कहेंगे कि इन्होंने कम से कम प्रेस मीडिया के लिए या मीडिया फ्रेटर्निटी के कुछ सोचा तो सही। हम धन्यवाद करते हैं इनका भी। चलिए, अपने कमेंट जरूर कमेंट बॉक्स में दीजिए, इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। जुड़े रहिए ऐसे ही हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।